हेलो एवरिवन देखिए अब कोशन नंबर 13 कोशन नंबर 13 में क्या है कहते हैं D & E are points on the side CA and CB respectively D & E points हैं किन side पे CA और CB बर, off triangle ABC ABC एक right angle triangle है और right angle कहां बनावा है उसका C पे क्लियर इतनी बात यह तो समने मालगी उसके बाद पढ़ो दुपारा इसको कहता है D & E are the points on the side CA and CB respectively D किस पे है CA पे यह रहाँ CA तो CA पे यह मानलो D point है और E किस पे होगा CB respectively का मतलब यह होता है D पहले CA पे और E किस पर CB पे तो यह E मानलो इस पे होगा कोई point clear now prove that AE square plus BD square AE square देखो AE तो यह है तो इसको मना देते हैं पहले line ठीक है यह रही AE का square plus BD का square BD मतलब यह वली line यह मानलो चलो BD का square is equal to AB का square plus D E का square D E मतलब यह वली line D E का square समझ गयो के नहीं बात को ठीक है तो अब देखते हैं क्या करना है देखो जब भी ऐसे questions आ जा जाएं कभी भी ठीक है और right angled हो तो आप समझाना पाई था और उसका ही use हो है ठीक है देखो AE का square plus BD का square equal लाना है AB square plus D E का square तो AE square देखो किसमें आ सकता है AE का square यह रही AE तो अगर AE को लाना है हमें तो यह triangle consider करूँ मैं ACE ठीक है तो देखते हैं देखो solution में इन triangle मानलो ACE में लगाओ जारास में Pythagoras लगाएंगे तो देखो यह 90 है तो ACE में AE क्या बन जाएगी हाइपोटनिस क्योंकि 90 के सामने वाली क्या होती है हाइपोटनिस तो इसका मतलब यहाँ आ जाएगा AE का square equal to में AC का square plus CE का square ठीक है इसे मान दो equation first और यह कहां था यह by Pythagoras क्लियर इतनी मात यह नहीं ठीक है अब दूसरा कोंसा है BD BD देखो कहा है BD यह BD अब अगर यह BD हमें Pythagoras लगानी है और BD को लेके आना है तो ट्रेंगल कोंसा इसका मतलब इन ट्रेंगल BCD में तो लगाओ जरा भाई Pythagoras क्या जाएगा हमारे पास BD का square equal to में CD का square plus क्या है यह हमारे पास BC का square clear इतनी बाद यह नहीं यह भी second equation और यह भी कहां से आई है यह नहीं है इतनी बाद ठीक है अब देखो यहां सी पर चल रहा है जो हमें प्रूफ करना था AE square plus BD square था ठीक है तो इनको add करते है ठीक है न तो add 1 and 2 add करो 1 and 2 को AE square plus BD square equal to अब right hand side को add करते हैं, क्या है A, C square plus C, E square plus C, D square plus B, C square यह नहीं है ठीक है अब देखो जिरा अब मुझे तो लेकिन यह नहीं चाहिए यहां आप right hand side में यह ब्रूफ में जो करना है मुझे AB square प्लस D square AB square प्लस D square अब देखो AB कहा है यह राए AB square यह राए अब यह AB square कैसे आ सकता है देखने की बात है यह AB square कैसे आ सकता है अगर यह पूरा triangle रूम है ABC और इसके अंदर यह AC और यह BC यह हो सकता है मतलब यहां रफ में दिखाता हूँ, अगर मैं A B को लेकर आना चाहता हूँ, तो A B C अगर ट्रेंगल दे रहा हूँ, इसमें अगर पाइथागोरस लगाँगा, अगर मैं रहा हूँ, इसमें रहा है, तो B C D सकेर और C E सकेर और C E सकेर और C E सकेर, यह था, A E सकेर, B C सकेर किसके कोल था, A B सकेर के, तो A B सकेर आगे, तो A B सकेर और C E सकेर किसके कोल था, D E सकेर, तो D E सकेर आगे, ठीक है, और इतर क्या था सहीं, A E सकेर ब्स B D सकेर, ठीक है, तो यहां भी लिख देना, बाइ, यह कहां सा है, बाइ, पाई पाई था को रस् Thank you.